मुंबई के आज़्याद बैदान में किसान अलाइंस मोर्चा के समर्थन में पहुचे सैकड़ों लोग दिया किसानों को समर्थन सबसे जादा महिला है रही सामिल देखे खबरे आज भी के लिए मुंबई से ब्यूरो रिपोर्ट अलाइंस मैं गए घानी है किजने आरे नाव कर देंग है जाहाँ ज chegou जाहाँ जाहाँ दोज on तौज जयोग। झाल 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 हम अधे एव ऐप किते हैं, को हचिप है गरक हुआ जो उन को अजए गाजे ते हुआ जो को डिली आपक का भा उन में navy हैं अध्या बाइर है वारा। मुटकरफ राफ्चान आप दोड़ में थाओ र। आपके ज़ादा काहां वारा। । झाल झाल कि असलाव अलेकुल सब्सक्राइब करना चाहूंगा मुझे ही तरा मंतित किया वैसे मेरी पैचान यह है कि मैं पूरे महराश्टा का सबसे कम उमर का एमेले हूं उससे पहले भारत देश का नागरिक हूं और इसलिए जब मैं देखता हूं आप सब की तरह जो हम देखते हैं क हमारे किसान भाई कि किस कजणाईयों का सामना उनको करना पर रहा है तो दिल में बहुत दुख होता है हमारे कितने किसान भाई शहीद हो चुके हैं मगर प्रजान मंत्री और केंद्य सरकार उसके बारे में उफ भी नहीं करती है मैं जादा नहीं कहूंगा क्योंकि बहुत है सबय कर तकाज़ा है पर हम सब आज इधार एक जुत हुए है कि हुद्ञ और हम एक ही ज़बे के साथ है कि हमारे किसानों के हक की लड़ाई के लिए जो काले कानून एक इंद्रिय सरकार में जो प्रोटेस्ट है वो सीव आज की दिन नहीं होना चाहिए जब तक ये कानून ओफिस नहीं दिया जाता है हम सब को संगर्श करना है हम सब मात्मा गांदी जी के मानने वाले हैं अगर हम उस वक्त अहिंसा से हम गोरों से नर चुके हैं तो यह तो कोई नहीं है हमारे साथ में आप सभी का तैयल जिसी शुप्रियादा करने चाहूंगा अलेक ज्यक्ता है मैं अपनी दोश्व इधरी खत्ब करना चाहूंगा जैहिंग जैह माराश् किसान एलाइंस अंदोलन की तरफ से विद्य अताई आमदार और प्रूफेसर मुंगेकर का स्वागत करता हूं दोस्तों भाईयों और बेहनों हमारे बीच एक ऐसी शक्ता अपने की है और मैं सबसे पहले फारीद भाई और एक-एक संस्ता जो यहां पर है जिन्होंने आज इस अंदोलन को अरेंज किया उनके लिए चाहूंगा दिया अब्जोरदार तागियां बजाए आज पूरे हफ्ते हम लोगों ने इलाके इलाके में जाकर लोगों से अपीर की लेकिन मैं खास तोर से मेरी मावेने जो यहां पर दूप में बैखी है बुर् जो पिछली कई सरकारों ने जो हमारे नेता रांच यह स्टेट से आज मैं खड़े हो कर बोलना चाहूंगा कि मेरी रियांच से बात सुन लो अंबानियो रदानियो अगर तुमने किसान से पंगा ले लिया गलत हात में तुम आतो गए हो अगर किसान जो जाग गया है उसे गुस्सा आ गया आज हिंदू आज मुस्लिम आज सिक इसाई सब एक साथ हो गया है अगर हमारा सिर्का पारा उपर हो गया तो इंदुस्तान में तुमारी BMW Mercedes कम बिकेगी और किसानों के ट्रैक्टर ज्यादा यहाँ पर बात करूं तो यहाँ पर एक जकारे के साथ मैं मेरे कान्ति करूंगा क्योंकि यहाँ पर आज समय का हमने बहुत महत्वर रखना है तो आओ पूरे मुंबई महाराष्ट्रा हिंदुस्तान दुनिया में बता दे किसान एक है एक जकारे के साथ हम शुरुवात एक नभी करेंगे मुंबई के इतिहास की बोले इसो नियार किसान एक ता किसान एक ता वाहिगरुजी का खाल्चा वाहिगरुजी की फते बहुत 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 जोश डाल दिया है कि अभी आंदोलन का पूरा मूट शारे देश में बहच चुका है दोस्तों जादा मैं कुछ कहना नहीं चाहती हूँ मेंकर पंजाब की वो सरजमीन ने बिटिश हुकूमत के किलाफ बगड़ी संबल जत्था भी चलाई थी बघड़ सिंग और उनके चच्चा ने कुर्बаниया दी थी और वो समझते हैं जमीन में जो किसान की पुरी मेहनत करने वाले समझते हैं कि जब बाजारी करन होता है जमीन का बाजारी करन होता है खेती मजदूरी का तो क्या होता है यहां बात हुई हिन्दू मुसलमान, कristi plywood की मैं यह कहना चाहती हूँ यहां से कि किसान हमारे आदिवासी भी है किसान हमारे दलिट भी है किसान हमारे ओभी सी मुसलमान, सिख और कristi भी है और इस वक्त जो रोजी रोटी और स्वाविभान की लडाई लडी जा रही है उसमें हमें सबी साथ देना बहुत-बहुत सरूरी है दोस्तों ये बंबई शेहर जो है अजीब और अज इस आंदोलन की अध्यक्षिता कर रहे बहुत ही जुझारू नेता शिरी जस्टिस कुलसे पार्टिल साथ यहां आए वे तमाम इंजियोज तमाम ब्रुटकल पार्टिस तमाम सोशल वरकर्व जिन्होंने आज मोधी सरकार जो भी आगे बढ़ता है उसे खरीब लेती है लेकिन इन्होंने सावित कर दिया कि मोधी तूने तेरे बाग की ताकत में हमें खरी सके तूँ यह हमें डरा सके तूँ यह हमारे सिख भाई जो बैठे हुए हैं यकिन जानिये ना जुकने वाले हैं न बिखने वाले हैं किसान इस देश का 65% 70% लोग किसान हैं मोधी शाह जानपूर जहां जहां धरने पर बैठे हैं उन सब का शुक्रिया देश की अंतरात्मा को जगाने के लिए हम सब के लिए लड़ने के लिए उन तक ये आवाज पहुचाईए कि वो अकेले नहीं है सिविल सोसाइटी भी उनके साथ है जुड़ चुकी है एक साल से भी जादा अरसा हो गया जब सी एनर्सी के खिलाफ ड़ाई शुरू हुई थी तब बहुत लोग जुड़े थे अब और भी जादा लोग जुड़ ग ये हजारों लोगों का इकट बता रहा है ये हजूम बता रहा है कि जे अंदोलन एक इस्थेले किसान का नहीं मजदूर का नहीं ये हरियाने का नहीं पंजाब का नहीं सिक का नहीं हुआ आके खोल कर देखिए देखिए जदेश आपको बोलना है आप गुरीबों के मुझे निवाला शीनने की कोशिश कर रहा हूँ आप संचियल कॉमोडिटी जो कौनून बनाया है अपने खादे पदार्तों की पबंदी जो लगती थी संचिये मादी जी आप दलाल हो और आपकी दलाली ज्यादा चिर नहीं चलेगी ये देश के लोग इस देश को गुलाम होने के लिए होने से बचाने के लिए खड़े होएंगे और आगे भी एक जुट होते रहेंगे और सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बादुए का दिल में है अभी तो एक सो बाईस हीद हुए हैं और कितने मारोगे मारो जितने मारते हो मरने के लिए त्यार हैं हम शांत महीं रहेंगे हम शांत महीं रहेंगे शांत प्रिये लोग हैं हमें संदोलन को जीतेंगे इसी पर मैं समापती करता हूं और फते प्रवान कीजिए वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की फते जाय किसान अब तो नहरा पलटना चाहिए जाय किसान जाय जाय किसान जाय किसान जाय किसान साथियों किसान अलायंस मोर्चा के तमाम नेत्रुत्व में रहे साथी जिनमें हिंदू मुस्लिम स्री किसाई किसान मजदूरों के प्रतिनिधी शामिल है जिसमें भूतपूर्व न्याय मूर्थी कोल से पार्टिल जी है हमारे सायूकता मोर्चा के समिती के गणमान्य सदस्या बूतपूर्व साउसद राजू शेक्ती जी है प्रतिवात आई है फिरोज बिठीबोर वाला है परीच शेक जी और उनके तमाम साथी पूरी ताकत के साथ लड़ रहे है बट्क्यावि मुक्तजाती के राठोड जी मैं बोटी साथ को दे बताना है करता हूं कि देखिए यह आज उसे धक्ष कूरे देश का बन चुका है यह देख रहे थे और मैं यहां आज सभी का धन्यावाद करता हूं कि मत को बहुत कुछी होई कि मत कुछी होई सब्सक्राइब के और संयुक्त किसान मुर्चा के कमिटी के सधस्य अमर्जित सिंग जगबीर सिंग और मुपीश सिंग जी यहां है हम उनका स्वागत करते हैं और हमारे मंबई के गोली बार के हो और बंडाला के हो किसे डाल पगर के हो हार चगह के लोग बड़ी तादात में अजया है किसी यह कानूं वापस करें बिना इस देश को भूखे प्यासों को जिंदा नहीं हुच्षा का कि अब करने लोगों इतनी सर्दी इसंग्रश करना चालू है और जो जुल्म कर रही है उसका असली चेरह सामने आ है इस को बेट लिए और बेटरी और स्थिया इस और बेट देट्राब और कोई ऐसी चीट नहीं चोड़ी एक दिन में 23 जो पब्लिक सेक्रिटी जियोत्रों अदारे तो बेश दिया अब भी जो कुरोना की जो मार्थी सबसे ज्यादा चलने वाला जिसमें प्रेश को सुलाइब करने के लिए खड़ा हुआ खेती सेक्रिटी उस पे नजराय सर्कार की और आज हो अदानी एंवानी और को बिखने जा रहे हैं यह हम विखने में जेंगे और मैं लेदा पर्टेखर जी और वाकी नहीं नेता का मैं धन्यवाद करता हूं उन्होंने संदोलन को इस देश में बनाने में बड़ा कदम उठाया देखे हमारी मैंने विखे बिखे जब 50% फिस्सा डालने वाली के इसकी और उपड़ी होगी ना तो इस देश की कोई भी ऐसे देता नहीं होगा ऐसी सिर्कार नहीं होगी जिसको बिखने के बलाकर के इस देश को अकवार लिए एक गरीब इंसान 20 रुबाय किलो चामल आटा खनी के खार रहे हैं तो क्या चाके रखेगा लेकिन मजदूर मजदूर कैसे रखेगा मजदूर जागे किसान जागे और जागे मुलाजम भर जागे जब जागेंगे तो है लड़ाई हम तो जितनी जड़िया साथ है कि रोज की कमाई 314 करोड रुपे हैं वो गवल गोडाउन बांदेंगे नहीं जमा खोरी से और मुनाफ़ा खोरी को आगे बढ़ाएंगे तो इसका क्या रेट हो सकता है शौक फाइशे लिडर से महारा इससंकार पानी देती है कंपणि मेरor जो सोला लौग बाज बजाता नहीं आओ School enter जो बाज बाज बाली खुदाद